नमस्कार दोस्तों स्वगत आपका इस सब्सक्राइब में वीडियो को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबेक है कोई सजेसिंगे तुरंट वीडियो में कमेंट करके जरूर रता हिए अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्र यही नमबर है हमारे सिर्फ जहां पर कॉल यह वाट्सप कर सकते हैं इस्टाग्राम पर हमारे जरूर फोलो कर लिएगा इस्टडी फॉर सिविल्स है सारे कोईशन अटेंट करिया और इसको अपना तुरंध कमेंट करके बता हिए गुद मॉर्निंग फ्रेंड्स माइन इस चंदर वर्धन और आई वेल्कम यू आल तो एश्टडी फॉर सिविल सर्विसेज वन अप इंडियाज लीडिंग एजुकेशनल प्लेटफॉर्म्स जरूर ध्यान देना चाहिए इस पर कॉल करिए और टेलिग्राम चैनल से जुरिए और हमारे पेट ग्रूप से जरूर जोइन करके अपने तैयारी को नेया आयाम दीजिए चलिए शुरू करता है आज का अपना पहला क्वेशन जैब विविदता यानि की बायो डाइवर्सिटी से जुड़े हुए मुद्द्यों पर जाग रुपता के लिए हर साल किस दिन अंतराश्टी जैब विविदता दिवस मनाया जाता है इंटरनेशनल बायो डाइवर्सिटी डेड is observed every year कब मनाया जाता है 20 माई 21 माई 22 माई या फिर 23 माई एंसर क्या हो जाएगा एंसर होगा 22 माई 22 माई को यह मनाया जाता है चलिए इसके बारे में थोरा सा डिटेल देख लेते हैं जैब विदता जो है वो पारिसिती के तंतर सेवाओं की आधार सिला होती है सब लोग जानते है बायो डेवर्सिटी is the cornerstone of ecosystem services अचा 2022 का theme क्या है बहुत ही important है सभी जीवन के लिए एक साजा भविश्य का निर्मान करना building a common future for all life बहुत ही ज्यादा important है याद रखिएगा और ये जो दिवस है इसकी पहल 90 के दसक में की गई थी जब संजुक्त राष्टर संग के तत्वा बधान में मतलब United Nations के अंटरगत जो है कब आयोजित किया गया था 1992 में कहां आयोजित किया गया था Rio Degenaerio में याद रखिएगा ठीक है और उस सम्मेलन में पढ़्यावरों सर्डक्षन पर विशेज जोड दिया गया था और उसी के अगले वर्स 1993 को 29 दिसंबर को पहली बार जैविवित्ता दिवस मनाया गया था लेकिन इसका डेट कब चेंज हुआ 2001 से यह जो है हर साल 22 मही को मनाया जाता है तो यह भी आपको याद रखना चाहिए ठीक है याद रखिएगा चले आगे देख लेते हैं केंदरिये मंतरी डॉक्टर जितेंद्र सिंग ने किस छेत्र के सोद करता और स्टार्टप के मिनिस्टर के लिए एकल रास्तरी यह वोटर्ल लॉंच किया है सिंगल नेशनल पॉर्टर लॉंच्टर विच डिसिप्लिन्स रिसर्चर्चरस एड्स start-ups किस field के तो पायो टेखनोलोजी हो गया यानि की जॉबप्रोद्योगी की हो गया जैब पुरोद्योगी की इस्पेस सांस यानि की अंत्रिक्ष विःयान एंडूकेशन यानि की सिक्षा और इंजिण्यरिंण यानि कि अभयांतर की किस शेतर से जुड़ा हुआ है तो ये भी जो है आपका जैव प्रभ्योगी की से ही जुड़ा हुआ है ठीक है बायो टेकनोलोजी से जुड़ा हुआ ये एकल राष्टरिये पोर्टल है ठीक है चले देख लिए बायो टेक सोध करताओं और स्टार्ट के लिए एकल राष्ट्रिय पोर्टल लॉंच किया है डॉक्टर चितेंद सिंग ने जैविक अनुसंधान नियामक अनुमोधन पोर्टल इसका पूरा नाम है बायो लॉजिकल रिसर्च रेगुलेटरी अप्रूबल पोर्टल पायो आर रैप टिकेट याद रखिएगा और य असे लिए इसको सिंगल प्लेटफर्म नाम दिया गया है ठीक है चलिए भारत जो है वो एक वैस्विक जैव विनिर्मान केंद्र बनने की और अगरसर है और दोजार पचीस तक दुनिया के सिर्फ पास देसों में सामिल हो जाएगा ऐसा अनुमान लगाया गया है और आगे देखें तो बैस्विक जैव प्रद्योगी की वाजार में भारतिये जैव प्रद्योगी की उद्योग का योगदान 2017 में केवल 3% था ठीक है 17 में कितना था 3% जो 2025 तक बढ़ कर कितना परसेंट होने का अनुमान है 19% होने का अनुमान है तो यदि मेंस में भी आपसे कोई question पुछा जाता है तो इस point को आप include कर सकते हैं वहाँ पर ठीक है लिखियेगा तो ज्यादा number आएगा आपको आगे देख लेते हैं उत्तर पूर्वी छेतर के राज्योत अथा देश में अनुसंधान startup और उद्यमिता से जुड़े हुए ecosystem को सुद्रिट करने के लिए Northeast Research Conclave 2022 का उटगाटन कहां किया गया where was the Northeast Research Conclave 2022 inaugurated to further strengthen the research startup and entrepreneurship ecosystem in the states of North Eastern region and the country IIT मदरास, IIT गुवाहर्टी, IIT इमफाल या फिर IIT देली, answer क्या हो जागा? IIT गुवाहर्टी, North Eastern का है तो यहाँ पर गुवाहर्टी हो सकता है या फिर इमफाल हो सकता है तो गुवाहर्टी इसका सही answer हो जाएगा चलिए आगे देख लेते हैं पॉलिसी मेकर्स and further strengthen the research startup and entrepreneurship ecosystem in the resource rich North Eastern region of the state and the country नौर्थ इस्ट के जितने भी इस्टेट्स हैं उनमें या जो है different stakeholders है जया विवित्ता से जुड़े हुए जया प्रोद्योगी से जुड़े हुए उनको क्या करेगा? एक साथ लेकर के आएगा ठीक है और एक ecosystem बनाएगा सरकार NEP National Education Policy 2020 के सिफारिसों के अनुरूप पच्चास हजार करोर रुपए के प्रस्तावित परिविया के साथ राष्ट्रिय अनुसंधान foundation अस्तावित करने की प्रकिडिया में है तो राष्ट्रिय अनुसंधान foundation नेशनल रिसर्च foundation या कितने करोर का होगा? पच्चास हजार करोर का इसमें investment किया जाएगा यह याद रखियेगा ठीक है? और यह जो है आपका NEP 2020 के अंतरगत है ठीक है? असम सरकार IIT Guaharti के बीज में एक MOU भी क्या है जिसका नाम है असम Advanced Health Innovation Institute इसके तहट MOU के तहट अस्थापित किया जाएगा ठीक है और इसके लिए अस्थाक्षर किया गया चलिए आगे देख लेते हैं जो है आपका तुर्की में Istanbul में आयोजित हुआ था याद रखियेगा तुर्की का अभी नाम क्या हो गया है? तुर्की ये हो गया है ठीक है तुर्की को अब क्या कहा जाएगा संजुक्त राश्टर में तुर्की ये कहा जाएगा यह याद रखियेगा ठीक है तुर्की स्वार्ण पदक जीत लिया है फ्लाइवेट मुकाबले में थाइलेंड की जित पोंग जुटा मिंस पर इन्होंने जीत हासिल की है और टूर्णामेंट में स्वार्ण जितने वाली पांचवी भारतिय महिला बन गई है इससे पहले एमसी मैरी कॉम ने अलग अलग वर्सों में जीता है किताब लेटे जो हूटा था दोहजार अठारा में था और इसके अलावा जेनी आर एल और लेखा केसीं ने अपने भार वर्ग में स्वरन पदत जीता था 2006 में ठीक है चलिए आगे देख लेते हैं next question क्या है हमारा निकत चरिन का नाम याद रखिएगा पहले विस ओवानी की Congress तो 1926 में कहां आयोजित की गई थी चुकि हाली में आयोजित हुआ है World Forest Congress इसलिए या question मैंने सामिल किया है तो France है Germany है Italy है और Britain है में इसलिए होड़े ःतल नाम मतलश अब आयोजित हुआ था 1926 में एस वार कहां हुआ है और जिसमें साही में वन ओधोश्ण कौशना को अपनाया गया सियोल फोरेश्टरिक्लेर संब्हट्वर्ट इंब इम इंडल इन सी ओ writings Facebook याद रखियेगा 2022 का थीम क्या है वनों के साथ एक हरे स्वास्त और अनुकूलित भविश्य का निर्मान बिल्डिंग ग्रीन, हिल्दी एंट, रिजिलियंट फ्यूचर विद पॉरेश्ट स्टिक है और यहाद रखियेगा और यहाद रखियेगा आपका लगभग हर 6 साल पर आयोजित होता है यह भी याद रखने लाएक पॉइंट है इसके अलावा वर्स 1954 से खाद एवं क्रिसी संगठन के द्वारा मिजवान देशों को मदद की जा रही है तो यहाद रखियेगा Food and Agriculture Organization FAO का फुल फॉर्म है ठीक है और इसमें दो तरह का पहल अपनाया गया पहला है आपका सेफ पहल जिसका फॉल फॉर्म है और दूसरा है आपका एफ़र्म तंत्र एफ़र्म का फॉल फॉर्म है Assuring the future for forest with integrated risk management ठीक है तो यह सारे जो पॉइंट से बहुत ज़्यादा important है आपको याद रखने चाहिए चले आगे देख लगते हैं बॉद्ध वास्तु कलाके हीन यान संप्रदाय से सम्मंदित कनहेरी गुफाएं कहां इस्थित हैं जहां हाल ही में अनित पर्याटन सुविधाओं का लोकारपन किया गया है तो सबसे पहले तो याद रुखिएगा कि कनेरी गुफाएं जो है वो हीन यान संप्रताय से समंदित है बौध वास्तु कला के ठीक है और इसका लोकारपन कहां किया गया गुजरात उत्तर परदेश बिहार या फिर महराष्टरा तो कनेरी गुफाएं जो है वो महराष्टरा में है वहीं पर इसका लोकारपन याद है चलिए बेख लेते हैं मुंबई के पश्चिमी बहारी इलाके में पुरू वर्ती साल सेट द्विप है जहां पर संजय गांधी राष्ट्रिय उद्यान के जंगलों में या गुफा इस्तित है कनेरी गुफा वहीं पर गुद्द प 2nd to 9th century AD गुफाओ की संख्या कितनी है लगबग 100 है ठीक है और कनेरी का सरपर्थम लेख किस ने किया है फाहियान ने किया है ठीक है जलावतरन किया है वेर डिट देफेंस मिनिश्टर कमीशन टू इंडिजिनस फ्रंट लाइन वार्शिप्स आएनस सूरत एंड इनस उद्यगिरी मजगाओं पिशाका बतनम कोवा या फिर सूरत यह जो है आपका मजगाओं डोकियाड लिम्टेड बे किया गया है जो कि महर आएनस उद्यगिरी जो है वो एष्टेफ फ्रेगेट है ठीक है आयेनस सूरत जो है वो पी-15 बीस रिनी का चोथा निर्देशित मिशाइल भी ध्वनसक्त है जबकि आएनस उद्यगिरी जो है वो पी-17 एक रस से रिलेट करता है और यह ये फ्रेट पिएट है ठीक है दोन नेवल डिजाइन के द्वारा D&D के द्वारा इसको बनाया गया है प्रोजेक्ट पंदरा भी स्रेनी के जहाज और भारतिये नौसेना की अगली PD के स्टिल्थ काइड़ निसाइल डिस्ट्रॉयर है जिने MDL में बनाया जा रहा है प्रखर P15A जो की कॉलकाता क्लास का हुआ करता था उसका फॉलो ऑन क्लास है तो पहले जो P15A हुआ करता था कॉलकाता क्लास हुआ करता था वही अब जो है एडवांस्ट रूप में P15B स्रेनी में आ गया है ठीक है और यह जो है आपका P17A फ्रीगेट यूद्व जो है वह पहले क्या हुआ करता था P17 हुआ करता था सिवालिक क्लास यह भी आपको याद रखना चाहिए ठीक है अब इसमें जो है उनना थत्यार है एडवांस्ट जो आपके विपन्स हैं वो हैं सेंसर्स हैं प्लेटफॉर्म मेनेजमेंट सिस्टम एटसेक्टर हैं बहुत सारे एडवांस्ट फीचर इसमें दिये गया है तो यह भी आपको याद रखना चाहिए चलिए आगे देख लेत सेंट्रल रेल्वे और वेस्टं रेलवे तो इसमें क्या हो जाएगा पश्चिम अद्र रेलवे यानि कि वेस्ट्- Restaurant रर्य वे ने ऐसा किया है नव्दूत का लॉ às परिकषिन किया है एक तरह से कह सकते हैं Ellis् Sutra का मतलब परिक्षण किया है एक तरह से कह सथो आ 18 डिबो को खीश सकते हैं और इसमें बैटरी कितनी लगाई गई है 84 बैटरी लगाई गई है और यह 400 टन का वजन खीश सकती है याद रखियेगा जरूर और इसे न्यू कटनी जंक्सन के विद्यूत विभाग के द्वारा विक्सित किया गया है तो यह important points है को चलिए आगे देख लेते हैं हाली में सुरेश भाई कोटक की अत्यक्षतामे गठित भारतिय कपास परिसद में किन मंत्रालियों का प्रतिनिशत होगा सबसे पहले तो याद रखियेगा कि भारतिय कपास परिसद के अत्यक्षत कौन होंगे तो सुरेश भाई कोटक होंगे जो की बहुत अच्छे बहुत बड़े कपास के व्यापारी है ठीक है अब इसमें किस-किस मंत्राले का होगा प्रतिनिशत वस्पर मंत्राले, कृष्षी मंत्राले, वानिजय मंत्राले या फिर तीनों का तो इसमें हो जाएगा तीनों मंत्रालियों का इसमें प्रतिनिशत वहोगा गोईल ने जो है एक वयोगृत्य कपास व्यापारी है शुरेश भाई कोटा कुल की अर्ध्यक्षिता में भारतिय कपास परिशत के गठन की गुष्णा की है Union Minister of Textiles, Commerce and Industry, Consumer Affairs and Food and Public Distribution ठीक है चलिए आगे देख लेते हैं Next question क्या है राष्ट्रिय स्टार्टप सलाहकार परिशत का गठन उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के द्वारा किया गया था इसके अध्यक्ष कौन होते हैं तो सबसे पहला question क्या हो गया कि National Startup Advisory Council was constituted by इसके द्वारा Department for Promotion of Industry and Internal Trade के द्वारा इसको बनाया गया है अस्थापित किया गया है ठीक है और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं फिनांस मिनिस्टर, कॉमर्स मिनिस्टर, इंडस्ट्री मिनिस्टर, बियाट सी बोथ तो ये जो है आपका बानीच ये वम उद्वारा इसके अध्यक्ष क्ष्टिक है तो बी और सी दोनों इसका अंसर हो जाएगा चलिए देख लेगते हैं उद्योग समवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग ने राश्ट्री ए स्टार्टप सलाहकार परिशत का गठन किया है जिससे सरकार को देश में नवाचार और स्टार्टप के पोशन के लिए एक मजबूत एकोसिस्टम बनाने के लिए आवश्यक उपायों पर सलाहत दी इकोसिस्टम एक तयार किया जाएगा और उसे पोसित किया जाएगा नर्चर किया जाएगा ताकि इनोवेशन यानि कि नवाचार और स्टार्टप जो है देश में वो अच्छे से विक्सित हो सके ठीक है और स्रीप योश्वेल ने डिजिटल आत्म निर्भरता के तहत जिय जो पोजिशनिक समाधान के लिए नाविक को परोस्थин देने हैं तो नाविक क्रेंड चैलेंच को भी शुरू किया है नाविक जो है धेशी जिपीएस उस्टम है ज्याद रखिएगा है जैसे आमेरिका का गलोब मंतरी होते हैं कि एंसर मैं पहले की बता चुका हूँ चलिए आगे देख लिए हैं किस राज्य में इस्थित रामगट टाइगर रिजर्व को देश का बावनवा टाइगर रिजर्व भूसित किया गया है तो याद रखिएगा सबसे पहले तो कि देश में टाइगर में सित रामगर टाइगर रिजर्व को देश का बावनवा टाइगर रिजर्व को सित किया गया है और राश्टिये बाग संरक्षन प्राधिकरन के द्वारा वन जीव संरक्षन अतिनियम 1972 की धारा 38 के प्राद्धान के अंतरगर Tiger Reserve बनाया जाने की संदाद से धानतिक सुप्रिती दिल गई है Peer Principal Approval for the Creation of Tiger Reserve by the National Tiger Conservation Authority तो किसी को भी Tiger Reserve अगर बनाना है तो कौन authority इसके लिए जिम्मेदार है वो है National Tiger Conservation Authority और किस Act के तहद बनाया जाता है तो Section 38 of the Wildlife Protection Act 1972 इसके तहद बनाया जाता है अब यहाँ पर कौन कों से जानवर पाये जाते हैं तो चीतल है, सियार है, सांबर है, नीलकाए, बालू, भाइना जंगली बिल्लियों के अलावा सांप, लंगूर, मगरमच समे तकरीबन पांसो तरह के जंगली की रामगट ताइगर इदर्व में पाये जाते हैं चलिए आगे देख लेते हैं केंदरिये ग्री और सहकारिता मंतरी अमित सहा ने कहां पर राष्टरिये साइबर फोरेंसिक प्रयोगशाला इनसी इफल का उठगाटन किया तो चिन नहीं, हैदराबाद, बैंगलूरू या पिर देली, एंसर क्या हो जाएगा हैदराबाद, हैदराबाद में उठगाटन किया गया है नेशनल साइबर फोरेंसिक लेबरेटरी का नसी इफल, चलिए देख लेते हैं इसके बारे में, हैदराबाद में CFSL परिसर में यहाँ बनाया गया है ठीक है, साइबर फोरेंसिक प्रियोकशाला नसी इफल, तो परिसर का क्या नाम है CSL परिसर का नाम है Central Forensic Science Laboratory CFSL, और इसी के केंपस में हैदराबाद में यहाँ बनाया गया है आपका National Cyber Forensic Laboratory महिलाओं और बच्चों के प्रती जो साइबर अपराब्द होता है उससे बचने के लिए यह प्रयोगशाला अस्थापित की जा रही है और और CFSL को इस परयोजना के लिए 35 करोर 51 लाख रुपए हिराशी दी गई है ठीक है तो खर्च कितना आया है वो भी याद रखियेगा भारत ने पहली बार थॉमस कप बैडमिंटन चैपिया से जीतकर इतिहास में अपना नाप दर्च कराया है यह टूर्णामेंट किस वर्स से खेला जा रहा है इसके इतिहास के बारे में जानकारी होना जरूरी है 1939,49,59 या फिर 69 एंसर क्या हो जाएगा 1949 या जो है 1949 से खेला जा रहा है थॉमस कब चीक है और भारत पहली बार यह जीता है चलिए देख लेते हैं इसके बारे में 73 साल के इतिहास में अब इसे बारे में 3-0 से इंडोनेसिया को राया भारत ने टूर्णामेंट जो है 49 से खेला जा रहा है भारत छटी टीम है जिसमें यह टूर्णामेंट जीता है थॉमस कब में 16 टीम में भाग लेती है यह इंपोर्टेन पॉइंट है याद रखियेगा और 1915 के बास से इसे हर दो साल में एक बार आयोजित किया जाता है और इसको यह थॉमस कब किसके नाम पर है तो सर जॉर्ण ऐलन थॉमस के नाम पर यह थॉमस कब का आयोजिन किया जाता है इन्होंने सबसे पहले बैरमींटन के छेतर में यह कब मतलब यह प्रत्योगिता कराने का विचारत लिए ठीक है Sir जैवित कच्रे से चलेगा, मतलब कि किसी से चलेगा, और्गेनिक वेश्ट पर चलेगा, तो यह दिल्ली, लखनो, पुलकाता या फिर मुंबई कहां पर अस्थापित किया गया है, तो मुंबई में अस्थापित किया गया है, एंसर क्या हो जाएगा, मुंबई, अब देख ल प्रप्योंग करके और उसको इनर्जी में ईए क्या करेगा, इनर्जी में कन्वर्ट करेगा और इससे 220 यूिट उरजा उत्पन होगी ऑदानद एनर्जी प्रोडक्शन कितना होगा 220 यूनीट और या ऍट्रीन लाइट को भी इनर्जी दएगा ओ इससे लगभक 80 से 1110 le qubit 23, 24, 25 या फिर 26 इसको याद रखना आसान है 25 चीफ एलेक्शन कमिशनर के रूप में उन्होंने सपत गरान किया है राजीव कुमार ने ठीक है उनको नियुक्त किया गया चलिए अब इनका जो होता है नियुक्ती जो होता है वो अनुशे 324 को के खंड दो के ताहत किया जाता ह तो 324A आर्टिकल याद रखियेगा ठीक है 15 माई 2022 से 25 मुखे चुनाव आयुक्त नियुक्त कर दिया गया है इनको और इससे पहले कौन थे सुसील चंद्रा थे ठीक है और इनका कारे का 14 माई को पूरा हो गया ठीक है राजीव कुमार जो है वो जहरकंड कैडर के 1984 बैच के रिटार्ड आये सधिकारी हैं और उन्होंने 1 सितंबर 2020 को चुनाव आयुक्त का पद भार संभाला था ठीक है चुनाव आयुक्त और मुखे चुनाव आयुक्त दोनों अलग अलग है ठीक है मुखे चुनाव आयुक्त एक ही होते हैं चुनाव आयुक्त दो होते हैं ठीक है निर्वाचन आयुक्त का जो कार्यकाल होता है, टर्मोफ ओफिस होता है, वो 6 साल के लिए होता है, या फिर 65 साल की उम्र तक होता है, जो भी पहले हो जाए, या तो 6 साल का पूरा हो जाए, या फिर 65 साल का एज जो है उनका वो पहले आ जाए, तो वो रिटार हो जाएंगे, नेक्स्ट है वर्स 1998 में पोखरन में कियेगे परमानू परिक्षनों के उपलक्ष में हर साल किस दिल राष्ट्रिय प्रोध्योगी की दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है ठीक है यादर कियेगा इसी दिन 11 माई को परिक्षन किया गया था फोकस 2022 का जो यह दिवस है टेक्नलोजी दे उसका विशय क्या है फोकस क्या होगा तो सतत भविश्ट्रे के लिए विज्ञान और प्रोध्योगी की में एक ग्रित्र डिश्टिकोन यानि की और इस दिवस का नाम किस ने रखा था टल्पिहरी बाजपेईजी ने रखा था अंठानवे में उन्ही के सासन काल में परिक्षन हुआ था पोकरण में और उसी दिन भारत ने त्रिशूल मिशाइल यो की सता से हवा में कम दूरी तक मार करने वाली मिशाइल है उसका सफल परिक्षन किया था और साथ में जो इंडिजीनस एरक्राफ्ट है हंसा 3 उसका भी टेस्ट पायर या किया था ठीक है इसको भी टेस्ट किया था चले आगे भारतिये पूरातत्व सर्विक्षन और ने खुदाई के दौरन कहा 5000 साल पूरानी आभूशन बनाने वाली फैक्टरी की कोची है तो यह जो है और्नामेंट्स बनाने का फैक्टरी है ज्वेलरी फैक्टरी कह सकते हैं इसको ज्वेलरी फैक्टरी कहां पर खोजा है एसाई तो राकी गड़ी, लोथल, बानावली या फिर कोई ने यह सभी जो है आपका सिंदू सभेता के अस्ताल है यह यादत कियेगा सभी आप जानता ही होंगे राकी गड़ी हर्याना में है लोथल जो है गुजरात में है और बानावली कहां है यह ज़रा कोमेंट में आब तो मैं तो मैं मिसली गाने ंज कर रहा है। मिले साथ में मिठ्टी के चूड़ा मिली हैं और बहुत सारे आपके महत्वो पुन सामान मिले हैं। जो सील पाई गई है उसमें हरपा काल में प्रयोग होने वाली लिपी भी लिखी है जिसको क्या कहा जाता है भाव चित्रात्मक लिपी कहा जाता है जिसको की पढ़ा नहीं गया है कि दावाब किया जाता है लेकिन अभी इसको पढ़ा नहीं गया है और चित्रात्मक लिपी इसको कहा जाता है इसार के राखी गड़ी में पुरा तत्व विभाग ने 7000 साल पुराने सहर के भी कोज की है और उस समय की मकानों की दिजाइन भी मिली है यहाँ पर और किचेन के स्ट्रॉक्चर भी इनमें पाए गए ठीक है याद रखिएगा चलिए आगे देख लेते हैं अकादमिक जगत के लोगों को गहन तकनिक वाले उत्पात बनाने के लिए एम प्राइम प्लेबुक किस से संबंदेता है वाट इज दा एम प्राइम प्लेबुक फोर हेल्पिंग अकेडमिया बेट टेकनोलोजी इंटेंसिव प्रोडक्ट सुचना प्रोड़ोगी की मंत्राल है निती आयोग अटल नवाचार मिशन या फिर बी और सी दोन तो निती आयोग के अटल नवाचार मिशन अटल इनोवेशन मिशन है या संबंदेत है इसलिए क्या हो जाएगा बी एंड सी बोट ठीक है जड़े देख लगते हैं इसके ब प्राइम कारिकरम को सुरू किया था जिसे वेंचर सेंटर पूने लागू कर रहा था जबकि बिल और मिलिंडा गेट्स फाउनडेक्शन जो है वह इसको सहायता दे रही थी और साथ में प्रमुख जो वैज्यानिक सलाकार है जो तीफ सेंटिफिक एडवाईजर है भारत सर प्राइम कारेक्रम कारेक्रम क्या होगा प्रोग्राम फॉर्वाती अस्तर के बैग्यानिक आधार वाले तखनीकी विचारों को प्रोसाहिद करने के लिए शुरू किया गया था और यह प्रोसाहन बारा महिने तक एक मिश्रित पाठिक्रम से परिक्रसिक्षन और पिसा निर्वेश देकर किया जाना है M-Prime program was launched to encourage scientifically grounded technological ideas at the beginning level. This incentive was to be given through blended curriculum for 12 months with training and guidance. चलिए आगे देख लगते हैं next question क्या है Cynthia Roosnaj वेग को हाली में विश्वखाद्य पुरशकार से सम्मानित किया गया है Cynthia Roosnaj वेग has recently been awarded the world food price. Dr. M.S. Swaminathan को यह पुरशकार कब दिया गया था यह question है कि इस साल तो आपका दिया गया है Cynthia Roosnaj वेग को M.S. Swaminathan को यह पुरशकार कब दिया गया था तो 1967, 77, 87 या फिर 97 तो यह जो है आपका 87 में दिया गया था यह में Swaminathan को जिनको की क्या कहा जाता है हरित करांती का जनत कहा जाता है भारत में ठीक है और यह जो पुरशकार है यह किस ने सुरू करवाया था तो सुरू करवाया था जिनको की दुनिया भर में हरित करांती का चनक कहा जाता है इसके बारे में हम लोग आगे देख लेते हैं सिंत्या रोसथनेजवेक को खाड़े उतिपादन पर जरवायू परिवर्थन के प्रभाव पर उनके द्वारा तैयार किये गा है इस पर उन्होंने एक model तयार किया, इसी कारण से उनको यह पुरसकार दिया गया है, ठीक है, और यह जो है, विश्व खाद्य पुरसकार foundation के द्वारा दिया जाता है, छेत्र कौन-कौन से होते हैं, किस-किस field में दिया जाता है, तो इसमें है आपका plant है, animal है, animal and soil science है, food science है, technology है, और जितने भी एरियाज है, related to world food supply, ठीक है, जिसमें nutrition है, rural development है, यह सब में यह पुरसकार दिया जाता है, और यह पुरसकार जो है, परिकलपना किस ने की थी, hypothesis किसका था, तो 1970 में, नोबेल सांती पुरसकार के बिज़े था, डॉक्टर नॉर्मन इबॉर्लोग के द्व परिकलपना की गई, और 1987 में सबसे पहले यह पुरसकार दिया गया था, दुनिया बड़ में, सबसे पहले डॉक्टर के में स्वामिनाथन को दिया गया, ठीक है, तो याद चलिए आगे देख लगते हैं, केंदरिये ग्री एवं साकारिता मंतरी श्री अमिस साह ने कहा, ने अस्थापित किया था, इस बार, नेट ग्रीड की अस्थापना कहां की गई है, बैंगलूरू में की गई है, टेक है, उटगाटन दोनों का किस ने किया, अमिस साहजी नहीं किया, नेट ग्रीड सॉल्यूशन की से वाइफ, 11 केंदरिय एजेंसियों और सभी राजियों और क किस जगा पर वरतमान में है, उसके बारे में A to Z जानकारी उपलब्द कराने के लिए यह नेट ग्रीड सॉल्यूशन विक्सित किया गया है, ठीक है, जिससे जितने भी हमारे एजेंसी हैं, जोंकि सुरक्षा का गाम करते हैं, चाहे वो पुलिस हो, चाहे CBI हो, या फिर ED हो इन सब को इसके बारे में जानकारी पी जाएगी, किसी भी क्रिमिनल के बारे में सारा डाटा बेस इसमें इकठा होगा, ठीक है, तो इसी के लिए नेट ग्रीड बनाया गया है, इसमें यदि हम लोग देखें, तो इट विल लिंक यूजर एजन्सीज विद डाटा होल्डर giving them access to real-time information needed for intelligence services and investigation, इससे intelligence service में मदद मिलेगी और साथ में investigation में भी मदद मिलेगा, और net grid के development के लिए CDEC, पूने जो है, वह technology partner है, और IIT विलाई जो है, वो plan management consultant है, यह याद रखिएगा जरूर ठीक है, कि CDEC जो है, वो technology partner है, और IIT विलाई जो है, वो plan management consultant है, तो 2010 में, सुरक्षा मामलों की cabinet समीती के द्वारा, 3400 करोड रूपय की net grid पर योजनाओं को मंजूरी दी गई थी, याद रखिएगा कि net grid पर कितना खर्चा किया जा रहा है, 3400 करोड रूपया खर्चा किया जा रहा है, और मंजूरी कब दिया गया है, 2010 में ही दिया गया था, ठीक है Next है, Reporters Without Borders के द्वारा जारी 2020 प्रेस सुदंता सुचकंग, 2022 में भारत का क्या रही है, सबसे पहले तो ये कि विस्व प्रेस सुदंता सुचकंग किसके द्वारा जारी किया जाता है, Reporters Without Borders नाम का एक संगठन है, उसके द्वारा किया जाता है, 140 के रहना है, 150, 160, 170, ये भ अकलन किया गया पत्रकाडिता की स्थिति का अकलन भारत की रैंकिंग 150 है 113 देशों में पिछले साल जो है भारत 142 वे नंबर पर था तो इस्थिति भारत की खराब हो गई है आठ पीछे चला गया भारत आठ अस्थान नौर्वे जो है वो दुनिया भर में प्रताम है दूसर का स्थान 150 आगे देख लेते हैं अटर न्यू इंडिया चैलेंज ए एन आइसी के दूसरे संस्करन के चरण एक में सात छेत्रों की अठारा चुनोतियों का सामना करना है ये इन छेत्रों में कौन सामिल नहीं है फेज बन और सेकेंड एडिशन ऑटर न्यू इंडिया चैले इसमें कौन सा सामिल नहीं है रक्षा प्रद्योगी की सामिल नहीं है इस बात डिफेंस टेकनोलोजी को इसमें सामिल नहीं किया गया है शेत्र कौन कौन से हैं वो जरा सा देख लेते हैं तो इमोबलीटी यानि की इगती सीलता है उसके बाद सरक परिवान है यानि की रोड स्राइब के प्राइब की सत्कारी है रटरोटे मेशन किया जाएगा और नेक्स्ट है आपका चिकित्सा ओटकरन यानि की medical devices and equipments और उसके बाद है कचरा प्रबंदन यानि की waste management और फिर है क्रिशी तो ये साथ छेत्र जो है इन से सम्मंदित 18 चुनोतियों पर काम किया जाएगा इसमें ठीक है याद रखिएगा कारेकराम का उद्देश है क्या है तो प्रद्लोगे की आधारित नवचारों की तलास करना, चयन करना, समर्थन करना और पोशन करना ठीक है तो किस ने उठगाटन किया, 29 अपरेल को किया, नरेंदर मोदी जी ने किया, कितने दिवस का था ये, तो तीन दिवस ये था और नाम क्या था, सेमी कॉन इंडिया 2022, और इसका उद्देश है क्या है, सेमी कंड़क्टर निर्मान हव के रूप में भारत को पाचान दिलाना, ठीक है आप इस का उठगाटन कहां किया गया, पैंगलूरू, हैदराबाद, चेनने, राज कोट, एंसर क्या हो जागा, पैंगलूरू में किया गया, ठीक है, याद रखिएगा परधान मंत्री नरेंद्र लूदी ने 29 अपरेल को पैंगलूरू में तीन दिवसे समी कॉन इंडिया 2022 सम्मेलन का उठगाटन किया, तीन दिवसे सम्मेलन समीकॉन इंडिया 2022 का योजन भारत को इलेक्रोनिक्स विनिर्मान, मसलब कि electronics manufacturing semiconductor design विनिर्मान एवं नवाचार में अगरनी बनाने के लिए किया जा रहा है थीम क्या थी तो design and manufacture in India for the world making India a semiconductor nation यह जो है आपका theme था इस semi call India 2022 सम्भेलन चली आगे देख लगते हैं नेक्स्ट क्वेशन क्या है हमारा भारत में प्रती वर्ष 30 अपरेल को आयुष्मान भारत दिवश का योजन किया जाता है इसकी सुरुवात कब हुई थी आयुष्मान भारत योजना की सुरुवात कब हुई थी चुकि जिस दिन आयुष्मान भारत योजना की सुरुवात हुई थी उसी दिन मतलब 30 अपरेल को हुई थी और उसी दिन जो है यह मनाया जाता है आयुश्मान भारती वश्ट इसलिए जरूरी है 2017-18-19-20 एंसर क्या हो जाएगा 2018 2018 में 30 अपरेल को आयुश्मान भारती योजना की सुर्वात की गई थी तो 36 गड़ के पीजापूर से की गई थी इस ने किया था नरेंदर मोती जी ने किया था और यह मात्वाकांची योजना है केंदर सरकार की जिसके ताथ जो लोई इंकम वाले लोग हैं बहुत बड़ी आवादी है उसके हर एक पड़िवार को 5 लाख रुपे तक की स्वास्ति सुविधार ने सुल्क दी जाती है ठीक है फ्री दी जाती है याद रखिएगा 30 अपरेल को आयो शुमान भारती वश्काय उजन किया जाता है ठीक 2018 में सुर्वात चलिए केंदर सरकार 80 समुदाय को अनुसुचित जन जातियों की सुची में सामिल करने पर विचार कर रही ह या किस राज्य से सम्बंद्धित है ठीक है असर्तरा इसार प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश आंसर्र क्या क्या हो जाएगा लायगा ठीक है तो यह controversy में भी रहा है याद रखिएगा कि माचल परदेश हट्टी समुदाय और हट्टी इसको क्यों कहा जाता है क्योंकि बाजार में बहुत सारा सामान ये लोग बेशते हैं इसलिए हाट समस्ते ना हाट बाजार तो हाट से बन गया हट्टी ठीक है इनको आदिवा इस नदी दोनों जो है वो यमुना की सहायक नदी है और इन दोनों के बीच का जो छेत्र है उसको कहा जाता है ट्रांस गिरी या फिर गिरी बार छेत्र इसी छेत्र में हट्टी समुदाय रहता है ठीक है याद रखिएगा और क्यों हट्टी कहा जाता है ये तो मैंने करके सफलता पुर्वक हलका परिक्षन किया गया इसका विकास किस ने किया है तो सबसे पहले तो यह आद रखिया कि गगन का परिक्षन किया गया है ठीक है कहां किया गया है मतलब इसका विकास किस ने किया है इसका विकास किया है भारतिय विवान पत्तन प्राधिकरन ने या फिर इसरों ने या फिर या और भी दोनों ने इसका विकास जो है और एयरपॉर्ट ऑफ इंडिया और इसरों दोनों ने मिलकर के किया है तो एंसर क तरह की उप्लम्ती हासिल की है मतलब कि जो आपका परिक्षन है यह किया है ठीक है गगन का गगन एक भारतियों उपग्रह आधारित समवर्धन प्रणाली है जिसे ए ए और इस रो ने संजुक्त रूप से विक्सित किया है अब इस तरह का प्रणाली दुनिया भर में कितना है टोटल चार है ठीक है तो सबका नाम जान लेजिए इंडिया का तो गगन है यह हम लोगों ने देखा आई है अमेरिका का है डबलू डबल एएस यूरोप का है एगनौस और जापान का जो है उसका नाम है MSAS तो यह चारों का नाम याद रखिएगा कि कौन कहां का है ठीक है भूमत दे रखिए छेतर में भारत और परोसी देशों के लिए गगन प्रणाली विक्सित की गई है और LPV पद्दती से उन हवाई जहां जो हवाई अडो पर उतरना संभव हो जाएगा जहां पर विमान उतरने की महंगी परणाली नहीं है मतलब instrument landing system नहीं है जग विमान land होता है उस समय अगर visibility बहुत कम है मतलब आगे बहुत दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है तो उस समय instruments के माध्यम से light women lights के माध्यम से landing कराई जाती है और बहुत महंगा परणाली होता है तो उसी का विकल् 25 अपरेल 2022 को उन्नत भारत अभियान 2.0 ने सफलता पुर्वक चार साल पूरे कर लिये हैं इसकी सुरुवात कब की गई थी यह question है 2014, 15, 16 या फिर 18 एंसर क्या हो जाएगा 2018 2018 में उन्नत भारत अभियान 2.2 का सुरुवात किया गया तो इससे भी अंदाजा लगा सकते हैं 2022 च प्रक्रियाओं में परिवर्तन कारी परिवर्तन की द्रिष्टी से यू भी यानि कि उन्नत भारत अभियान 2.2 को लॉंच किया गया था उन्नत भारत अभियान जो है वो सिक्षा मंतराले का कारिक्रम है यह यादर कियेगा बहुत इपोर्टेंट है कि किस मंतराले का कारिक् करके इन ग्राम समधायों में आर्थिक और समाजिक बेहतरी में योगदान दे सके मतलब कि एक तरह समझे कि जो उच्छ सिक्षा संस्थान है हायर एजूकेशनल इस्टिचूट से हैं वो पांच गाओं को गोद ले लेंगे और वहां पर जो भी इकोनॉमिकल प्रॉब्लेम हो होगा उनमें उनका मदद करेंगे इनका उद्देश्य क्या है ग्रामीन वास्तविकताओं को समझने में उच्छ सिक्षन संस्थानों के सिक्षकों और चात्रों को शामिल करना है ताकि वो अपने अनभवयों का लाब दे सके इन गाओं को वर्तमान में यूजना के ताथ 748 जो हैं वो भाग ले रहे हैं और योजना के चरंदू में 605 संस्थानों का चैयन किया गया है इसमें से 303 तखनीकी संस्थान है और 292 जो है वो गैड़ तखनीकी संस्थान है यहां ज़िया आगे देख लेते हैं दिल्ली सरकार के द्वारा 14वी सथी के अस्मारक मालचा महल का जिरनोधार किया जाएगा, लिनोवेशन किया जाएगा अब इसका निर्मान किस ने किया था ये क्वेश्चन है, मुहम्मद बिन तुगलग फिरोज साथ तुगलग, अलाव दिन खिल जी या फिर कोई नहीं, तो होई तो होगा ही में इस्थित है, सरदार पटल मार्ग, लगबार तेट किलोमेटर अंदर इस्थित है, उतहा महल है, मालचा महल इसका नाम है 700 साल पहले, 1325 इसवी में, सिकार काह के रूप में फिरोज साथ तुगलग ने इसको बनवाया था तो इनको दे दिया गया था, विलायतमा उत्तार प्रदेश के किस जिले में बने देश के पहले अमृत सरोवर काउडगार रामपूर 75 या फिर खैजाबा सबसे पहला जो क्वेच्चन है, कि अमृत सरोवर काउडगार sounding परदेश में कहा किया गया है तो रामपूर में किया गया है और टोटल कितना बनाया जाएगा तो प्रत्येक जीले में 75 ऐसे सरोवर अमरित सरोवर बनाया जाएगे ठीक है याद रखियेगा चलिए देख लेते हैं इसके बारे में रामपूर जीले के सहबाद तहसील के प्रसारन मुंत्राले ने किस OTT प्लेटफॉर्म के सायोग से आजादी की अम्रित कहानिया नामक पहल के ताथ लगू वीडियो सीरीज जारी की है इन कोलाबरेशन विट फिश OTT प्लेटफॉर्म, Ministry of Information and Broadcasting has released a series of short videos under the initiative आजादी की अम्रित कहानिया Amazon Prime, Netflix, Hotstar, Air Telegram इन चारों का नाम आप लोगोंने जरूर सुना होगा, सब्सक्रिप्सन भी होगा बहुत सारे लोगों के पास तो Netflix के साथ यह सब रहता किया गया है OTT प्लेटफॉर्म है ठीक है, देख लेते हैं इसके बारे में सुचना और प्रशारन मंत्राले और Netflix ने प्रेड़क लगो वीडियो आजादी की अमरित कहानिया बनाने के लिए हाथ मिलाया है Netflix और मंत्राले भारत में Post Production, VFX, Animation, Music Production के लिए Creative Ecosystem विक्सित करने के लिए भी Partnership करेगा Netflix महिला ससक्तिकरन, पढ़्यावरन और सतत्विकास के महत्व के अन्य विश्यो सहित पचीस वीडियो तयार करेगा Netflix will be producing 25 वीडियोज on themes including Women, Environment, Environment and Sustainable Development and Other Days of Signification अलग-अलग दीवस जो हैं उन पर भी वीडियो बनाएगा यह Single column piers पर समर्थित Metro rail और flyover highway के साथ सबसे लंबे double decker mark से तू 3.4, 1.4 km का जो है इसका निर्मान करके कहां पर विस्व record बनाया गया है Where was the world record created by building longest double decker bridge with metro rail and flyover highway supported on single column piers और यह कितने किलोमेटर का है 3.14 km का है तो कानपूर, नागपूर, लखनौ या फिर पूने कहां पर बनाया गया नागपूर में यह world record बनाया गया है याद रखिएगा और निर्मान किस ने किया है तो भारतिय राष्ट्रिय राजमार्ग प्राधिकरन यानि की ने किया है National Highway Authority of India और साथ में महराष्ट मेट्रो के द्वारा मिलकर किया है तो इसने मेट्रो भी होगा और highway भी होगा ठीक है लंबाई कितना है 3.14 km है नागपूर में 20 record बनाया गया ठीक है और single column piers पर समर्थित metro rail है और साथ में flyover highway भी है ठीक है 3.14 km का डबल डेकर मार्ग सेतू पर अधिक्तम metro station के निर्मान को ACA book of records और इंडिया book of records के द्वारा मानेता दी गई है ठीक है चलिए आगे देख लेता है स्मार्ट सिटी स्मार्ट सहरी करन सम्मेलन में किस सहर को सर्वस्रेष्ट सहर का पूरशकार दिया गया है which city got the best city award in the smart city's smart urbanization conference सूरत इंडौर अहमदाबाद बोथ A and B वो इसमें सूरत और इंडौर दोनों को दिया गया है award ठीक है याद रखिएगा तो answer क्या हो जाएगा बोथ A and B answer हो जाएगा चलिए देख लेते हैं इसके बारे में सूरत में smart city और smart सहरी करन सम्मेलन सुरू हुआ है कहां पर आयोजित हुआ सूरत में आयोजित हुआ या यादर कियेगा 100 smart सहरों ने इसमें भाग लिया है और 2020 के वीजेताओं को इसमें सम्मानित किया गया सूरत और इंडौर को सर्वस्रिष्ट सहर का पूरसकार मिला और उत्तर परदेश को सर्वस्रिष्ट राज्य का पूरसकार मिला तो ये भी याद रखना जरूरी है smart city mission के ताथ 90,000 करोड़ों पैसे अधिक की सरकार के द्वारा विद्ट पोसित लवक्स 100% पर यजनाव पर काम सुरू हो चुका है तो टोटल विद्ट पोशन कितना है 90,000 करोड़ों पैसे याद रखिएगा सहरी आउटकम संरशना 2022 मंत्राले के एकिक्रित डाटा पोर्टल AMPL, IFI और smart city mission के लिए आउटपुट, आउटकम, डैस्बोर्ट सहीर कई पालों का सुभारंब किया गया कहां के स्वामी नारायन अक्षरधा मंदिर परशन में भारत की पहली पोर्टेबल सोलर rooftop system का उठगाटन किया गया तो यह गांधी नगर राजकोट दिल्ली या फिर सूरत एंसर क्या हो जाएगा गांधी नगर में इसका उठगाटन किया गया है नरेंदर मोदी जी के द्वारा कहां पर गुजरात के गांधी नगर में स्वामी नारायन अक्षरधा मंदिर परशन में छटो पर लगाई गई इसका बड़ा अजीब है नाम छोड़ दीजे जी आई जेट इतना ही याद रखिए इसने साहेता उपलब्द कराई है बहुत ही अजब आगे देख लेते हैं नेक्ष्ट कोशन क्या है प्रधान मंत्री ने हनुमान जयनती पर कहां हनुमान जी की 108 फिट उची प्रतिमा का अनावरन किया है तो सबसे पहले तो याद रखिए कि मुचाई कितनी है 108 फिट उठगाटन किस ने किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया कहां किया महराश्वरा गुजरात उत्तर परदेश या फिर मंद्यपरदेश तो एंसर क्या हो जाएगा इसकी अस्थापना की गई है गुजरात में ठीक है गुजरात में चा पहला मूर्ती अस्थापित कर दिया गया था कहां पर हिमाचल परदेश में पहला मूर्ती अस्थापित किया गया था सिमला में ठीक है 2010 में और उसके बाद दक्षिर में रामेश्वरम में कारे जो है वो सुरू किया जा चुका है वहां पर अस्थापित होगा और पूरो मे कहां पष्चिम मंगाल में और अभी हाली में पष्चिम में कहां किया गया तो कुझ रात में ठीक है एक 108 फीट उची पर्योजना है ठीक है प्रतिमा है या और पर्योजना का क्या नाम है हनुमान जी चारधाम पर्योजना ठीक याद रखिएगा चलिए आगे देख लेते हैं क्रियेट फॉर इंडिया नाम के किस संगठन ने हाली में एक पहल की गोशना की है भारतिये खेल प्राधिकरन इश्रो डियाडियो या फिर CBSE तो क्रियेट फॉर इंडिया किसकी पहल है यही पूछ रहा है क्वेश्चिन तो स्पोर्स ऑथरिटी आफ इंडिया की पहल है ठ किया है क्रियेट फॉर इंडिया ठीक है चलिए पर्मिंगम में आयोजित हो रहा है CWG 28 चुलाई से सुरू हो चुका है ठीक है और इसी के लिए उत्सा बढ़ाने के लिए स्पोर्स ऑथरिटी आफ इंडिया ने क्रियेट फॉर इंडिया अभियान की सुरुवात की है राश्टमंडल जो खेल हो रहा है उसमें 16 खेलों में 215 सदस्य भाग लेंगे भारत की तरफ से मतलब प्रत्य एक इंसान के लिए खेल हर एक सब के लिए खेल और भारती खेल प्राधिकरन की बात करें तो युवा मामले और खेल मंत्राले के अंतरगत यह आता है और 1984 में अस्थापित किया गया था भारत का जो है सरवोच राष्ट्रिये खेलनी का है ठीक है एपेक्स नेशनल स्पोर्स बड़ी है ठीक स्पोर्स ऑथरिटी आफ इंडिया आईटी कानपूर के द्वारा सुरू निरमान त्वारत कारेकरम के तहत किन छेतरों से जूरे 15 स्टार्ट अप्स को बढ़ावा दिया जाए 15 स्टार्ट अप्स रिलेटेट टू विच सेक्टर्स विल बी पर्मोटेट अंडर दे मैनुफैक्ट्रिंग एक्सिलेटर प्रोग्राम लॉंच्ट बाई आईटी कानपूर को किसके द्वारा लॉंच किया गया है आईटी कानपूर के द्वारा यह याद रखिएगा सबसे पहले तो कारिकरम का क्या नाम है मैनुफैक्ट्रिंग एक्सिलेटर प्रोग्राम ठीक है और इसमें कितने स्टार्ट अप्स को बढ़ावा दिया जाएगा पंदरा तो तीन क्वेस्चन तो यहाँ पर क्वेस्चन सही बन गया अब चौथा देख लेते हैं कि कौन-कौन से चेत्र से दिया जाएगा पंदरा श्टार्ट अप स्वास्त्य शुरक्षा क्रिसी और तीनों चेत्रो से पंदरा स्टार्ट अप सुने जाएंगे और उनको बढ़ावा दिया जाएगा IIT कानपूर के द्वारा चीक है तो इसमें जो है आपका The Startup Incubation and Innovation Center A Technology Business Incubator at IIT Kanpur Is launching a Manufacturing Accelerator Program तो यह program किसके द्वारा launch किया गया है Startup Incubation and Innovation Center जो कि IIT Kanpur में अस्थापित है उसके द्वारा यह program चलाया जा रहा है 15 startups को चुना जाएगा किस sector से Health, Security and Agriculture sector से ठीक है और उनको जो है Laboratory से लेकर बाजार तक उनका जितना भी product है वो तेजी से बिख सके मतलब कि Laboratory से बन करके और पाजार तक तुरंत पहुंचे तुरंत बिख जाया और उचित दाम मिले इसकी व्यवस्था यह करेगा ठीक है और सर्वसेश्ट प्रदर्शन जो करेगा श्टार्ट अप उसको दस लाख रुपे तक का प्राइज भी दिया जाएगा ठीक है चलिए आगे देख लेते हैं दिलिग कुमार इन दे सैडो ऑफ अलिजेंट नामक पुस्तक के रचाइता कौन है कौन किसने लिखा है निदा फाजली मनोज मुंतसीर फैसल फारुकी या फिर प्रहला दगरवाल एंसर क्या हो जाएगा फैसल फारुकी हो जाएगा जो की माउथसट.com माउथसट.com के संस्थापक है ठीक है और CEO ठीक है याद रखिएगा फैसल फारुकी कौन है माउटसट.com के संस्थापक और CEO है इन्हों नहीं दिलिप कुमार पर लिखा है यह किताब इन दिलिप कुमार का निधन हो गया था कब 7 जुलाई 2021 को हो गया था और इनकी पहली फिल्म जो थी वो जुआर भाटा थी जो की 1944 में रिलीज हुई थी आजादी से वहले ठीक चले आगे देख लेते हैं जापानी समुद्री आत्मरक्षाबल और भारतिये नौशेना के वीच समुद्री साजदारी अभ्यास MPX कायोजन हाली में कहां किया गया मैरिटाइम पार्टनर सी पिक्सर साइज इसका पूरा नाम है MPX का ठीक है अरब सागर दक्षिन चीन सागर अनमान सागर या फिर फारस की खारी एंसर क्या हो जाएगा अनमान सी अनमान सी में आयविजित किया गया जापान और भारत की नौशेना के वीच ठीक बिलकुल याद रखिएगा MPX ठीक है इसमें भाग लिया है ठीक है तो समदर और सुकन्या याद रखिएगा ठीक है और इसका उद्देश क्या होता है तो दोनों देशों के बीच में आपसी समझ को मजबूत करना और हिंद महासागर छेतर में जो है इसके लिए नियमित अभ्यास किया जाता है समदरी शमू को मजबूत करने के लिए ठीक है हिंद महासागर छेतर में याद रखिएगा कहां पर आयोजित किया आता है हिंद महासागर छेतर में आयोजित किया जाता है इस अभ्यास का उद्धेश्य क्या है तो अंतक्रिया, जिव्ता जो है उसको बढ़ाना चिक है और साथ में सूभ यवस्तितता यानी कि Streamlining करना और साथ में communication process को ब्हेतर करना चिक है ब्यास हिंद्ध महासागर छेटर में सुरक्षित अंतराश्त्रिय सिपिंग और व्यापार सुनिशित करने के लिए दोनों नौसेना के बीच में चल रहे प्रयासों का हिस्जा है ठीक है चलिए आगे देख लिता है next question क्या है स्री रामनात कोमिंद जो की पुर्वराष्ट्र पती थे उन्होंने गुजरात में इस्थित पूरबंदर के माधव पूर घेर में पांच द पूर बंदर गुजरात में आयोजित होता है अब उठगार्ट यह कब से आयोजित किया जा रहा है यह question है 2016 17 18 यह पिर 19 तो यह जो है आपका आयोजित किया जा रहा है 2018 से नंस्कृती मंत्राले के सहयोग से गुजरात सरकार इसका आयोजन करती है भगवान्स रिक्रेश्न और रुखमेनी के पवित्र बंधन का उत्सम मनाने के लिए ठीक है नाम क्या है मिला का माधवपूर घेर मिला याद रखियेगा गुजरात में पूरबंदर में यह मनाया जाता है पिना का MKI रॉकेट प्रणाली तथा पिना का एरिया डेनियल मुनिशन रॉकेट प्रणाली का सफलता पुर्वक परिक्षन DRDO और भारतिये सेना के द्वारा कहां किया गया है इस के द्वारा DRDO और भारतिये सेना के द्वारा पिना का MKI और अधिक खुबियों के साथ बनाया गया है जो की रॉकेट प्रणाली है EPRS तथा पिनाका एरिया डेनियल मुनिशन रॉकेट प्रणाली इन दोनों का राजास्थान के पोखरन फाइरिंग रेज में DRDO और भारतिय सेना के द्वारा सफलता पुर्वत परिक्षन किया गया है पिनाका रॉकेट प्रणाली को किसने बनाया है पुने की आयोध अनुसंधान और विकास प्रतिश्थान के द्वारा विक्सित किया गया है पिनाका रॉकेट सिस्टम इस डेवलप्ट बाई पुने-बेस्ट ओरिनेंस रिसर्च एंड डेवलप्मेंट इस्टेबलिस्मेंट और किसके कॉलाबॉरेशन में यहां अस्तापित किया मतलब बनाया गया है तो हाइए इनरजी मैटेरियल्स रिसर्च लेबोरेटरी और पुने-बेस्ट एक इंस्टिचूट है किसका DRDO का ठीक है इसके सहयोग से यहां बनाया गया है इसके कॉलाबॉरेशन में बनाया गया आगे देख लेते हैं, कांगरा चाय किस राजे से जुरा हुआ उत्पाद है, जिसे जल्द ही यूरूपी ये आयोग से भागोलिक संगेतर टैग मिलने वाला है, यूरोप से, ठीक है, भारत से पहले ही मिल चुका है, यूरोप से अब मिलेगा कांगरा चाय को, कहां से तो याद रखिएगा कांगरा चाय, तो चलिए देखते हैं, अब इसके बारे में कुछ facts जो की परिक्षा में काम आने वाले हैं, तो हिमाचर परदेश के कांगरा जीले की प्रसिद्ध चाय को यूरूपीय संग से जियाइटाइग मिल सकता है, यह नियूज है, यहां पर पर एक पैमाने पर निडियात होता है यूरूपीय देशों में कांगरा चाय का, और चाय की खेती का जो विषय था, यह बहुत important point है, कि चाय की खेती का जो विषय था, वो पहले उद्योग विभाग के अंतरगत था, 1999 में इसको क्रिसी विभाग के अंतरगत ला दिया गया प्रतिष्टित सरस्वती सम्मान 2021 से समानित प्रसित्द कभी और साहित्यकार प्रोफेशर राम दरस मिस्रा किस राज से हैं, सबसे पहले याद रखियेगा कि सरस्वती सम्मान 2021 से किस को सम्मानित किया गया है, प्रोफेशर राम दरस मिस्रा को, और यह कहां से हैं, पिहार, अगस 1924 को इनका जन्म हुआ था याद रखेगा और इनका कविता संग्रा है जिसका नाम है मैं तो यहाँ हूँ इसके लिए इनको सरस्वती सम्मान दिया गया है सरस्वती सम्मान के अस्थापना कब हुई थी 1991 में हुई थी और देश के सबसे प्रतिष्टित साहित्य कुरशकारों में से एक है या किसको दिया जाता है तो किसी भारतिये नागरिक को दिया जाता है संपिधान में जो 22 भासा हैं उनमें से किसी भी एक भासा में पिछले 10 व सेलेक्शन कमीटी के द्वारा और इसके वर्दमान जो अध्यक्ष हैं वो हैं सुभास सी कश्यप डॉक्टर सुभास सी कश्यप जो की लोग सभास सची वाले के पूर्व महासची भी थे फॉर्मर सेक्रेटरी जन्रल ऑफ लोग सभास सेक्रेटरी एक चली आगे देख लेते ह देविका रंगचारी ये द्वारा लिखी गई Queen of Fire उपन्यास में किसकी कहानी का वर्णन है तो सबसे पहले याद रखिएगा Queen of Fire उपन्यास किस ने लिखा है देविका रंगचारी ने लिखा है लक्षमी भाई, अहिल्या भाई, अवंतिका भाई या फिर रानी पद्मनी यह जो है रानी लक्ष्मी भाई के जीवन पर आधारित है कि किस प्रकार से उन्होंने एक सैनिक के रूप में, एक रानी के रूप में और एक राजनेता के रूप में अपनी जीवन यात्रा जी थी, ठीक एक वीन ओफ फायर और यह जो है देविका रंगचारी बच्चों की लेखी का और इतिहासकार है, यह भी याद रखिएगा, ठीक चलिए, आगे देख लेते हैं, भारतिये रिजर्व बैंक, नोट मुद्रन प्राइवेट लिम्टेट, यह इसका जो अंग्रेजी है वो भी यही है, इंडिया नोट मुद्रन प्राइवेट लिम्टेट, रिज जो है, आपका मैसूर में अस्थापित किया गया है, जो की करनाटक में इस्तित है, तो एंसर क्या हो जाएगा, करनाटक में, ठीक है, वर्निका, याद रखिएगा, स्याही, निर्मानिका, इंक, मैंनो फ्राइवेट लिम्टेट, यह आपका भारतिये रिजर्व बैंक, नो पादक शमता है, वार्सिक, वार्सिक स्याही निर्मान शमता कितनी है, 1500 मिट्रिक टन, और यह जो है, इंटेक गलियो इंक का निर्मान करेगा, जिससे भारत में बैंक नोट और प्रिंटिंग प्रेस का, बैंक नोट के प्रिंटिंग प्रेस का, जितना भी डिमान होगा, स् Electronic mode के माध्यम से न्यायाले के आदेशों को तेजी से प्रसारित करने के लिए किस नाम से एक software launch किया है तो faster, passer, expedite और rapid चारों का जो हिंदी में अर्थ होता है वो है तेज, ठीक है तो इसका नाम है faster, जो software launch किया गया है वो है faster ताकि अदालतों का जो आदेश है वो है पक्षकारों के इंटर्फेयर के बीना तुरंत ही तेजी में प्रसारित आगे किया जा सके ठीक है इसके लिए faster application launch किया गया है, faster नाम से software launch किया गया है और faster का full form है fast and secure transmission of electronic records ठीक है is to transmit security to the orders passed by the Supreme Court और एनी अदर कोट without interference from the earth party जैसा मैंने आपको बताया भी समझाया दिए बारत-फ्रांस द्विपक्षिय नौसेना अभ्यास वरुन 2022 के बीसवे संसकरन का योजन कहां हुआ तो यहां से तीन question बनता है पहला कि भारत-फ्रांस के बीच में द्विपक्षिय नौसेना अभ्यास है नाम क्या है वरुन और पीसवा संसकरन का योजन 2022 में किया गया कहां किया गया बंगाल की खारी फारस की खारी अरब सागर या फिर इनमान सागर एंसर क्या हो जाएगा अरब सागर या जो है हिंदमा सागर छेत्र में आयोजित किया जाता है तो अरब सागर में यह आयोजित हुआ कब से कब तक 30 मार्ष से लेकर 3 अपरेल 2022 तक अरब सागर में आयोजित हुआ यहां पर living root bridge क्या होता है यह भी समझना जरूरी है इधर भी जंगल है इधर भी जंगल है यह जो है आपका rubber का या फिर अंजीर का जंगल होता है इधर पेर है ठीक है और इसका एक जर जो है न वो क्या हुआ यहां से जर जो है इसका बढ़ते बढ़ते नदी को पार करता हुआ या फिर नाले को पार करता हुआ और इस तरफ के जंगल में पहुँच गया तो यह क्या हुआ उपर की तरफ से एक bridge के तरह का बन गया है पेर का जो तना है या फिर जर जो है वो bridge के आकार का बन गया इसी क को जो है जिंकियंग जड़ी के रूप में भी जाना चाता है ठीक है 15 से 20 साल का समय लगता है इसको इस तरह का ब्रीज बनने में और सदियों तक इसकी उमर पूरती है ठीक है चलिए आगे देख लगते है नेक्ष्ट क्या है जल सकती मंत्राले के द्वारा कब पहला राष्ट कर दिया गया है हाली में रामनात कोमिंत के द्वारा ठीक है जो कि और आपके राष्ट्रपति हूँ है हमारे राष्ट्रपती तो जल शकती मंत्राले के अंतरगत गंगा जल संसाधन नदी विकास और गंगा संरक्षन विभाग के द्वारा यह शुरू Korean तीसरा राश्क्री जलपूरसकार दिया गया है हाली में और साथ में Catch the Rain Campaign 2022 का भी सुभारम पर किया गया है शुरुवात कब हुई थी? 2018 में हुई थी जलपूरसकार की ठीक है याद रखियेगा और इसमें जो है सर्वस्रेष्ट राज्य स्रेणी में उत्तर परदेश को फर्स्ट प्राइज, राजस्थान को सेकेट और थमिलाडू को थर्ड प्राइज प्राप्त हुआ है तो उत्तर परदेश को प्रथम पुरशकार याद रखियेगा इसमें कुछ आंकरा है कि भारत में पानी की जो वर्तमान आवश्यक्ता है वो कितनी है, ग्यारा सो बिलियन क्यूबिक मीटर है ठीक है और 2050 तक यह जो है आवश्यक्ता बढ़कर के हो जाएगी 1447 बिलियन क्यूबिक मीटर ठीक है तो इसका इस्तेमाल आप कर सकता है पानी से संबंदित कोई भी मिन्स में भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो कर सकता है भारतिय प्रोद्योगी की संस्थान देश के बाहर कहां अपनी पहली साखा स्थापित करेगा तो संजुक्तर अरब अमिरात, मालदेव, बंगलादेश या फिर भुटान तो जाएगा एंसर क्या होगा इसका उनाइट अरब अमिरेट होगा ठीक है संजुक्त अरब अमिरा चलिए देख लेते हैं इसके बारे में भारत के सरस्रेश्ट सिक्षक संस्तानों में से सामिल जो है आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन और ये लास्ट क्वेश्चन हमारा होगा सिक्षा मंत्राले ने राष्क्रिय उच्टर सिक्षा अभियान योजना को किस वर्स तक जारी रखने की मंजूरी दी है तो 2024, 2025, 2026 या फिर 2030 इस एंसर क्या हो जाएगा 2026 हो जाएगा ठीक है सबसे पहले याद रखना है कि किस मंत्राले की पहल है तो सिक्षा मंत्राले की या पहल है ठीक है और नई योजना जो है इसके तहत लाई जा रही है 31 मार्ज 2026 तक इसको बढ़ा दिया गया है और नया चरन होगा इसका और इसके लिए 12,929 तसमलो एक 6 करोर रुपए का खर्च किया जाएगा जिसमें कुछ हिस्सा केंदर सरकार का है बढ़ा हिस्सा 8,120.97 करोर और राज्यों का हिस्सा जो होगा वो 4,008.19 करोर रुपए होग और इस योजना के नया चरन के तहल 1600 पर योजनाओं को साहता दी जाएगी ठीक है और यहां जो होगा एक केंदर प्रायोजित योजना होगा सेंटरल स्पॉंसर्ड स्कीम होगा यह याद रखियेगा और इसका उद्देश क्या है तो इस कॉंप्रिहेंसिव स्कीम इस वर्क कृष्टता के लक्ष को प्राप्थ करने के उद्देश से राज्य-सरकार की जो संस्थान हैं या विर्विस्विद्याला हैं कॉलेजेज हैं उनको फिनांस दिया जाता है वित्त पोशन दिया जाता है इसके ठीक है यह जो है योजना सिक्षा मंत्रा लेकी है जोकी 2026 तक जारी रहेगी तो ये था हमारा टॉप 50 करेंट अफेर्स का थर्ड पार्ट ठीक है थर्ड पार्ट था ये इससे पहले भी दो पार्ट दिये जा चुके हैं जाकर के जरूर देखिएगा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ठीक है तो अब इस वीडियो को यहीं पर करते हैं समात नेक्स्ट वीडियो में मैं चंदरवर्धन फिर से आप से मिलूंगा तब तक के लिए मुझे दीजिये जाजत जैहिंद कवंदे मातरव